Hello friends, welcome to Pharmacy Impact. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ और फार्मा रिगार्डिंग वैकेंसीज के बारे में। वैकेंसी निकली हुई है PMBI में, pharmaceutical and medical devices bureau of India. तो गवर्नमेंट के अंडर में वैकेंसी रहने वाली है, अलग अलग डिपार्टमेंट में जूनियर ऑफिसर की वैकेंसी निकली हुई है। तो कंप्लीट डिटेल बताने वाला हूँ, वीडियो के अंत तक जरूर देखेगा। और जो बच्चे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे वीडियो में हमेशा लेकर आता रहता हूँ pharma and pharma vacancy related. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये ऑफिशियल पीडीएफ है, ऑलरेडी मैं डाउनलोड कर चुका हूँ। इस पीडीएफ का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड करके कंप्लीट डिटेल देख सकते हैं। तो देखिए वॉक इन इंटरव्यू यहाँ पे लिखा हुआ है, इंटरव्यू के बेस पर सभी डिपार्टमेंट में सिलेक्शन होने वाला है। नेम ऑफ द पोस्ट जैसे मैंने आपको बताया था, जूनियर ऑफिसर की वैकेंसी है। पहला डिपार्टमेंट है प्रोक्योरमेंट, इसके लिए क्वालिफिकेशन उन्होंने b Pharm मांगी गई है और इंटरव्यू की जो डेट है सात ग्यारह दो हज़ार बाईस की डेट है, दस बजे से एक बजे तक इंटरव्यू होगा। सेकंड डिपार्टमेंट है क्वालिटी, इसके लिए b Pharm मांगी गई है, डेट सेम है सात ग्यारह दो हज़ार बाईस और टाइम है दो बजे से पाँच बजे तक। थर्ड डिपार्टमेंट है जो बच्चे क्वालिटी सॉरी जो बच्चे एमआर की जॉब करना चाहते हैं और मार्केटिंग में जाना चाहते हैं, उनके लिए काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। सेल एंड मार्केटिंग के डिपार्टमेंट में ये vacancy, qualification B pharm B S C B B मांगा गया है और जो डेट है इंटरव्यू की वो है नौ ग्यारह दो हज़ार बाईस और ग्यारह बजे से चार बजे तक इंटरव्यू होना है। और इसके अलावा अगले और डिपार्टमेंट है H R and administration department है, इसके लिए B com B B A B C A मांगा गया है। लीगल के लिए एल एल बी मांगा गया है। लॉजिस्टिक एंड सप्लाई चेन के लिए B C A B tech I T B S C I T C S मांगा गया है। मीडिया के लिए B J M C course ही मांगा गया है। और इंटरव्यू के लिए जो लोकेशन है, जो एड्रेस है, वो भी इन्होंने दे रखा है। देखिए लिखा हुआ है एलिजिबल कैंडिडेट में appear for walk in interview at pharmaceutical medical devices bureau of India P M B I at E one eight floor Videocon tower Jhandewalan extension New Delhi. तो इस एड्रेस पर जाकर आप इंटरव्यू दे सकते हैं। जो बच्चे जिस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं वो इस एड्रेस पर जाकर अपना इंटरव्यू दे सकते हैं। तो गवर्नमेंट के अंडर में वैकेंसी काफ़ी अच्छी वैकेंसी रहने वाली है। सैलरी की अगर मैं बात करूं तो बीस हज़ार रुपये सैलरी स्टार्टिंग है और फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो पोस्ट नेम है जूनियर ऑफिसर डिपार्टमेंट, इन्होंने अलग अलग डिपार्टमेंट दे रखे हैं। एज की बात करें तो पच्चीस साल इन्होंने एज मैक्सिमम होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन ऑलरेडी जैसे मैं आपको बता चुका हूँ। एक्सपीरियंस देके फ्रेशर कैंडिडेट आल्सो अप्लाई। और जो सैलरी की बात करें तो बीस हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी रहने वाली है। अदर फैसिलिटीज़ इन्होंने दे रखी है, ठीक है। ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी लोकेशन पर आपकी पोस्टिंग हो सकती है, ठीक है। तो ये इन्होंने डिटेल दे रखी है, जॉब डिस्क्रिप्शन दे रखी है कि आपको करना पड़ेगा। कॉन्टैक्ट पीरियड जो रहेगा वो तीन साल का रहेगा स्टार्टिंग। अगर आप काम अच्छा कर रहे हैं तो वो आपका कॉन्टैक्ट पीरियड जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, जिन बच्चों की एलिजिबिलिटी मैच हो रही है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो जनरल इंस्ट्रक्शन एंड कंडीशन उन्होंने दे रखा है, तो अप्लाई करने से पहले इसे एक बार पढ़ लीजिएगा। और मैं बता देता हूँ और इन्होंने क्या डिटेल दे रखी है। इंटरव्यू के लिए आपको क्या लेके जाना पड़ेगा, डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए होंगे आपके लिए।
तो इन्होंने सेम दे रखा है और एक इसके साथ फॉर्म है वो भी आपको भरकर अपने रिज्यूम के साथ लेकर जाना पड़ेगा। तो स्क्रीनिंग टेस्ट है, देखिए पर्सनल इंटरव्यू होगा आपका, इंटरव्यू के बेस पर ही आपका सिलेक्शन होगा। और लास्ट में इन्होंने देखिए फॉर्म दे रखा है, इसे आपको फिलअप करना पड़ेगा। नेम ऑफ द कैंडिडेट है, ठीक है, जेंडर, फादर नेम, एज, अपना फ़ोटो चिपकाना पड़ेगा, address, permanent address, contact number, nationality and marital status, Aadhaar number, ठीक है, और जो भी कोर्स आपने कर रखा वो पूरा डिटेल आपको फिलअप करके रिज्यूम के साथ लेकर जाना पड़ेगा और आपको इंटरव्यू देना है। तो इस बेस पर आपका जो है सिलेक्शन होगा। अगर आप इंटरव्यू में पास हो जाते हैं तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी रह जाएगी, होने वाली आपकी तीन साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट पीरियड रहेगा गवर्नमेंट के अंडर में। तो यही था इस वीडियो में जो मेरे को आपको बताना था। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलूंगा ऐसे ही नई वैकेंसी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.